नागिन स्वीर जल्द बंद होने वाला है ऐसे में हमेशा की तरह एक तक खपूर ने नागिन का अंत दिल्चस्प तरीके से करने का प्लान बनाया है और इसलिए शो में अब जल्द ही शिवांगे की रेंट्री कराई जाएगी अपने पिशली रिपोर्ट में हम शो के क्लाइमेक्स से जुड़ी आपको कई डीटेल्स दे चुके हैं लेकिन अब शो के क्लाइमेक्स से जुड़ी एक बेहत नई जानकारी सामने आई है और वो जानकारी ये है कि आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि बेला माहिर की मौ मार जाएगी और जिसकी वज़े से तामसी अपनी काली शक्तियों से बेला और माहिर को मार देगी लेकिन यहीं से कहानी में बड़ा त्विस्ट आएगा जब शो में एक साथ 24 साल का लीब आएगा कहा जा रहा है कि इस लीब के बाद तामसी बड़ी हो जाएगी और इसके साथ ही बेला माहिर का होगा पुनरजन यानि 24 साल बाद बेला और माहिर फिरलोट कराएंगे अपनी मौत का बदला लेने के लिए लेकिन अब ये देखना रहेगा कि आखर 24 साल बाद शो में किस तरह शिवांगी और रौकी की वापसी होगी और वो कैसे बेला के इस इंतकाम के बदले में उसका साथ देंगे वैसे अगर बात करें शो के लेटिस प्रोमो की तो इसे देखकर इतना तो तैह है कि शो के फिनाले में जबर दस धमाका देखने को मिलेगा जब मौनी, अरजुन, करण, इन तीनों की तिकडी बेला के साथ मिल जाएगी और इससे उसकी ताकत में काफी जाफा होगा वैसे अब तक तो शो में नागरानी बेला के साथ उसके दोस्त, विशाखा, माहिर और विक्रांथी हैं तो अब ऐसे में कैसी शिवांगी रौकी बेला की मदद के लिए आगे आएंगे ये देखना काफी इंट्रेस्टिंग रहेगा लेकिन आप इतना मान सकते हैं कि जब तक नागिन 3 बंग नहीं होता तब तक शो का हर वीकेंट धमागेदार ही होने वाला है अब शोकेस रिइंकार्नेशन ट्विस पर क्या कहना चाहेंगे आप? कमेंट सेक्शन में आप ही ज़रूर बताएं